जय श्री कृष्णा दोस्तों, मेरे YouTube channel shristi gyan astrology में आप सबका स्वागत है। काफ़ी दिनों के बाद आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ राशियों का हाल लेकर। आज जो बात करेंगे, इस वीडियो में जो बात करेंगे वो बात होगी हमारी कालचक्र की कुंडली के हिसाब से कि क्या ग्रह स्थितियां हैं, क्या परिवर्तन हो रहा है आने वाले दो महीनों के अंदर, कितना लाभ हमको मिलेगा इन दो महीनों के अंदर, इसकी हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं मीन राशि में भी मंगल है जो कि सोलह अगस्त दो हज़ार बीस को राशि परिवर्तन करेंगे और स्व राशि में आ जाएंगे। कालचक्र की प्रथम राशि अग्नि तत्व की राशि, अग्नि तत्व के मंगल प्रवेश करेंगे। तो सबसे पहले देखा जाए तो कालचक्र का जो मुंह है, जो लग्न है, उसमें मजबूती आएगी, प्रकृति में मजबूती आएगी। तो मंगल आ रहे हैं, राहु तृतीय भाव में उच्च के हैं शुक्र के साथ में, जो शुक्र को पीड़ित कर रहे हैं। शुक्र राहु के साथ में पीड़ित हो जाता है। बृहस्पति केतु की दृष्टि पड़ी हुई है, शुक्र और बृहस्पति अपने आमने सामने एक दूसरे को सातवीं दृष्टि से देख रहे हैं। सूर्य और बुध फिलहाल कर्क राशि में है। सोलह अगस्त दो हज़ार बीस को सूर्य भी अपनी खुद की राशि singh rashi में प्रवेश कर जाएंगे। बुध भी सत्रह दिन के बाद उनका गोचर होगा। सत्रह अगस्त दो हज़ार बीस को वो बुध राशि में, बुध singh rashi में आ जाएंगे सूर्य के साथ, बुधादित्य का योग बनाएंगे। बात करते हैं, आगे चलें। बृहस्पति केतु पहले से ही धनु राशि में, जहां बृहस्पति अपनी खुद की राशि में स्व राशि में है, अग्नि तत्व की राशि में है, केतु के साथ जहां केतु उच्च के हैं। तो अब जो बृहस्पति जी जो यहाँ पे थे अकेले, देखिए अपने घर के थे, सूर्य भी कर्क राशि में इतना अच्छा फल नहीं देते क्योंकि जल तत्व की राशि ही अग्नि तत्व के हैं, तो इनका बल क्षीण होता चला जाता है। राहु उच्च के थे, अभी शुक्र भी इसके साथ में पीड़ित चल रहे हैं, तो बृहस्पति जो बल होना चाहिए था वो नहीं दे पा रहे हैं। जैसे ही मंगल, सूर्य और बुध ये देखे कालचक्री कुंडली में पहले भाव में ये दिग्बली हो जाते हैं, भाव बल इनको मिल जाता है। और बृहस्पति की दृष्टि भी पांचवी दृष्टि से बृहस्पति देखेंगे मंगल को, पहले भाव को, मेष राशि को, इतना इसमें यहाँ फर्क पड़ेगा, इनको फल मिलना शुरू हो जाएगा। अब देखिए क्या परिवर्तन होगा, किन किन राशियों को लाभ मिलेगा, इसके बारे में हम आपको बताते हैं। सबसे पहले मंगल, हम सभी जानते हैं राजयोग का निर्माण मंगल भी करते हैं। राहु उच्च के हैं, सितंबर में राशि बदलेंगे ये भी। सूर्य और बुध, सूर्य कहा जाता है अगर राजयोग आपके पास में काफी सारे आपके राजयोग बने हुए हैं, सूर्य की स्थिति कमजोर है, सूर्य अगर रात्रि का जन्म आपका है, तुला राशि के सूर्य हैं, कर्क राशि के अंदर यानी कि जल वाली राशि के अंदर भी अगर सूर्य हैं, जैसे कि बात करें सिंह और वृश्चिक, मीन। कर्क, वृश्चिक और मीन राशि में अगर सूर्य हैं तो इनका भाव बल कम हो जाता है। अग्नि तत्व के सूर्य अग्नि तत्व की राशि में आ रहे हैं, तो किन किन राशियों को लाभ मिलेगा वो आपको हम बता देते हैं। मेष राशि क्यों? क्योंकि मेष राशि के स्वामी मंगल स्वराशि जो है उसमें आ रहे हैं। जैसे ही अपनी राशि में आएंगे अपनी राशि को, अपने घर को मजबूत स्थिति में लेकर आ जाएंगे। फिर बात करते हैं हम मिथुन राशि की। मिथुन राशि के क्यों? क्योंकि मिथुन राशि में आप देखिएगा मंगल जो है मेष राशि में आ रहे हैं, एकादश भाव, द्वादश, तो ग्यारहवें भाव में मंगल आ रहे हैं खुद के घर के, तो मिथुन राशि को भी लाभ मिलेगा। वैसे भी राहु सितंबर तक बैठे हैं उच्च के, तो इनको लाभ देंगे, मिथुन राशि वाले को लाभ देते ही देते हैं। इसके बाद बात करें कर्क राशि की। कर्क राशि की कैसे है? देखो ये हमारा जो होता है कर्क राशि से दूसरा भाव, धन वाला भाव, परिवार वाला भाव, जहां सूर्य आ रहे हैं, तो पितृदोष जो उत्पन्न हुआ था वो शांत हो जाएगा, धन संबंधी जो समस्याएं थी वो दूर हो जाएंगी, और शादी से संबंधित विवाह क्या रिश्ते टूट रहे थे या विवाह नहीं हो पा रहा था उससे भी मुक्ति मिल जाएगी दो महीनों के अंदर। सूर्य राशि परिवर्तन होने के बाद ये चांस बढ़ेगा। और कर्क लगन वालों को दूसरे भाव में हो रहा है तो इनको भी एक तरीके से लगा लीजिए धन की तरफ से, परिवार की तरफ से राजयोगों का फायदा मिलेगा, बुधादित्य योग का फायदा मिलेगा। बात करें इसके बाद में singh rashi की। कैसे? क्योंकि singh rashi के स्वामी खुद सूर्य होते हैं और singh rashi के हिसाब से देखा जाए तो इनको लग्न माना जाए तो ये अपने आप लग्न को भी मजबूत करेंगे, अपनी राशि को भी मजबूत करेंगे, और इनके साथ बुध का भी होगा, यानी दूसरा भाव कन्या राशि, तो हर तरीके से इनको भी मजबूती मिलेगी सूर्य यानी singh rashi वालों को, तो इनके लिए भी काफी टाइम अच्छा रहेगा। singh rashi के बाद में आता है तुला राशि। तुला राशि क्यों? क्योंकि देखो शनि की जो दसवीं दृष्टि है, शनि जो है वो दसवीं दृष्टि जो है वो तुला राशि के ऊपर है। शनि की दसवीं दृष्टि तुला राशि के है, यानी कि उच्च की दृष्टि से देख रहे हैं, तो तुला राशि को भी फायदा अवश्य होगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही सत्रह अगस्त के बाद में ये singh rashi में रहेंगे, उसके बाद में बुध अपनी उच्च की राशि स्वराशि में आ जाएंगे। जैसे ही स्वराशि में आएंगे तो इनको यहाँ पे मजबूती मिल जाएगी और तुला राशि के बारहवें भाव में बुध खुद के घर के होंगे, तो काफी अच्छा बेनिफिट इनको भी देखने को मिलेगा। तुला राशि के बाद में अगर हम बात करें वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि को भी काफी फायदा मिलेगा, क्योंकि देखिए वृश्चिक राशि से दसम भाव, दसम भाव सूर्य दिग्बली होते हैं दसम भाव में और अपने घर के स्वग्रही हो जाएंगे। बुध के साथ इनको बुधादित्य योग का फायदा मिलेगा वृश्चिक राशि वालों को। वृश्चिक राशि वालों को साढ़े साती से परेशान थे, जनवरी में मुक्त हुए, लेकिन राहु अभी अष्टम में बैठा हुआ था उच्च का, और बुध और सूर्य दोनों ने पीड़ा दी थी अष्टम भाव में यहाँ पे, तो अब इनको भी मुक्ति मिलेगी और इनको भी काफी अच्छे अच्छे सुझाव मिलेंगे, लोग मिलेंगे, काफी कुछ इनके जीवन में भी परिवर्तन आएगा आने वाले दो महीनों के अंदर। बात करें धनु राशि की, धनु राशि में बृहस्पति जी विराजमान हैं पहले से ही और नवंबर तक ये हैं, वक्री चल रहे हैं, पीछे चल रहे हैं, केतु के साथ विराजमान हैं, तो अब इनके भी बल को बल मिलेगा, ज्यादा बल इनका बढ़ जाएगा, क्योंकि सूर्य भी स्वग्रही हो जाएंगे और मंगल भी स्वग्रही हो जाएंगे। मकर राशि की बात करें, शनि विराजमान है, स्वराशि के हैं। मैंने जो इसलिए दिया है, जो भी राशि स्वामी है वो अपनी राशि में है तो वो अपनी राशि को और अपनी राशि के जो भी जातक होते हैं उनको बचा ही लेता है, क्योंकि पहले भाव में हर ग्रह बली होता है और अच्छा ही फल देता है, जब तक कि उस पर किसी क्रूर ग्रह की दृष्टि ना हो या राक्षस ग्रह की दृष्टि ना हो। तो शनि भी मकर राशि के लिए राजयोग का निर्माण करेंगे, इनके लिए भी काफी टाइम अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि के जो है अंतिम काल पुरुष की कुंडली में अंतिम राशि होती है मीन। मीन राशि के स्वामी जो होते हैं वो होते हैं बृहस्पति जी। बृहस्पति जी हैं, केतु के साथ में विराजमान हैं। शनि भी एकादश भाव में देखा जाए तो इनके लिए विराजमान हैं, स्वग्रही हैं। मंगल भी दूसरा भाव, धन भाव, परिवार वाला भाव, वहां मंगल विराजमान है। तो इन राशियों को काफी कुछ लाभ देखने को मिलेगा। कन्या राशि को लाभ इसलिए नहीं है क्योंकि कन्या राशि में अभी देखें तो बुध जो है अभी बारहवें चलेंगे। कोई भी ग्रह अपनी राशि से अगर बारहवां होता है तो इतना अच्छा फल नहीं दे पाता। तो ये है आने वाले दो महीनों का हाल। अब जो राशियां दुख पा रही थी, किसी न किसी रूप में तकलीफ थी, कमी थी, वो दूर हो जाएगी। तो अब जितने भी ये हैं कर्क, सिंह, मेष, वृश्चिक, धनु, मकर, मीन, इनको क्या चाहिए? भगवान सूर्य देवता की आराधना कीजिए, मंगल देवता की आराधना कर सकते हैं आप, बृहस्पति जी। कुल मिला के हवन अवश्य करवाइएगा इन दो महीनों के अंदर, पाठ पूजा अवश्य करवाइएगा, भागवत कथा आप करवा सकते हैं और आदित्य हृदय सूत्र का पाठ आप कर सकते हैं, गायत्री मंत्र का जाप आप अवश्य कीजिए जब तक सूर्य singh rashi में रहते हैं। इससे आपके परिवार में खुशहाली और संतति सुख, संपत्ति सुख, हर तरीके का सुख आपके परिवार को मिलेगा। बस इस वीडियो में इतना ही बताना चाहता हूँ। आपको कोई समस्या हो, समझ में नहीं आई हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, श्री राधे।